Sharnam गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
एक बार इस्लाम धर्म को मानने वाले विद्वान से मेरी मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि सारी की सारी चीजें अल्लाह ने ही बनाई हैं, तो अल्लाह का जो प्यार है वो सारे सत्यों के लिए समान है, ऐसा उन्होंने कहा। क्रिश्चियन के धर्म के गुरु के साथ मेरी भेंट हुई। उन्होंने कहा कि सभी प्राणियों के लिए ईसा मसीह समान रूप से देखते हैं, यानी सभी धर्मों में कोमलता और एक समानता का पाठ ही पढ़ाया जाता है। तो बौद्ध धर्म में जहां तक देखा जाए तो चार महाधर्म की बात करते हैं कि सभी के सभी जो हैं वो दुख से मुक्त हो जाएं और सुख की प्राप्ति कर लें। उसके अतिरिक्त जो हमारे साथ बौद्ध हैं कि सात तरह के आराध्य के लोग ऐसी भावना करें तो कितना अच्छा हो सकता है, कितना कारगर हो सकता है कि सभी के सभी जीव-प्राणि दुख से मुक्त होकर जाएं और सुख की प्राप्ति करें, कि सभी को हमेशा सुख की, खुशी की प्राप्ति हो। यानी अगर सभी के दुख और क्लेश कट जाएं तो कितना अच्छा होगा। और हमें, आपको, सबको यही सोचना चाहिए कि कोई भी प्राणी दुखी ना रहे। बौद्ध हैं तो इसके नाते कर्तव्य और ज्यादा बढ़ जाता है। जहां तक सात अरब लोगों की बात है, इसमें प्रमुख ये है जो हमारे अंदर प्रेम है वो बहुत ज्यादा है और स्वतः उत्पन्न होता है। दूसरा, अगर हम धार्मिक काम करते हैं, बात करते हैं, तो दो भागों में से बांटा जा सकता है। एक प्रकार के ऐसे धार्मिक जो कर्ता को मानते हैं, जो ईश्वर को मानते हैं कि ईश्वर ने बनाया। उसी प्रकार के लोग जो कर्ता को नहीं मानते, वो कर्म फल सिद्धांत को मानने वाले हैं। जो दो प्रकार के धर्म के लोग हैं उन सब में प्रेम, करुणा, क्षमा आदि की बात होती है। ये मानते हैं, यही मूलभूत बातें हैं। धर्मों में विभिन्न प्रकार के मार्ग हैं, सिद्धांत हैं, दृष्टि है, यहां तक कि व्यवहार की भी बात करें तो हैं। तो ये है कि किसी को नुकसान भी नहीं पहुंचाना है, इसलिए हमें दूसरों को सम्मान देना चाहिए, महत्व देना चाहिए, उनका आदर करना चाहिए, भावना को समझना चाहिए, किसी की बुराई या नीचा नहीं दिखाना चाहिए, ना ही उनका दिल दुखाना चाहिए। जहां तक कर्ता को ना मानने वाला धर्म है, खासकर वो सिद्धांतवादी, जैन धर्म और बौद्ध धर्म, ये तीन प्रकार के संप्रदाय को मानने वाले लोग हैं।
जो कर्ता को ना मानने वाले लोग हैं, बौद्ध धर्म की बात की जाए तो वो अनात्म को मानने वाले लोग हैं, जो आत्मा को मान नहीं मानते बल्कि सारे के सारे धन आत्मा को मानते हैं, चाहे वो हिंदू हो, जैन हो, क्रिश्चियन हो या धर्म के हो या ना हो, सभी आत्मा को मानते हैं। लेकिन सांख्यवादी और बौद्ध कर्ता को नहीं मानते हैं। तो ये कर्ता को मानने वाले हैं, केवल बौद्ध धर्म ऐसा है जो अनात्म को मानने वाला है। तो इसको जानना चाहिए। तो आत्मा की जहां पर बात की जाए तो बौद्ध धर्म के अनुसार अपने स्वभाव से यह स्वतंत्र नहीं है और कहते हैं कि हमारी जो स्कंद हैं, जो पांच स्कंद हैं, उस पर निर्भर होकर ही आत्मा का जो स्थायित्व है वो उत्पन्न होता है। इससे हटकर नहीं देखा जा सकता, अन्यथा कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो पांच स्कंदों से हो जिसे हम आत्मा कह सकें। इसके अतिरिक्त अन्य धर्म के जो लोग हैं कहते हैं कि हमारी आत्मा रूपी जो चीज होती है वो हमारे मरने पर स्वर्ग और नरक में जन्म लेने के लिए विवश होती है। जिस प्रकार की हमारी आत्मा की स्थिति होती है उसी प्रकार से हमें जन्म मिलता है। हमें स्वर्ग और नरक में ले जाने वाली आत्मा, देवता के सामने प्रदान करने वाली आत्मा, इस तरह की कुछ चीजें बौद्ध धर्म नहीं मानता। पांच स्कंदों से हटकर कोई चीज बौद्ध धर्म नहीं मानता। स्कंदों से निर्भर होकर ही इसका अस्तित्व होता है, उससे हटकर कोई अस्तित्व नहीं होता। बौद्ध धर्म के लोग कहते हैं कि ऐसी कोई आत्मा नहीं जो मृत हो सकती हो। वो सारी के सारी जो भी चीजें हैं वो हमारे पांच स्कंदों पर होकर उनको नाम दे दिया गया। अलग धर्मों के लोग हमारे पांच स्कंदों से हटकर मानते हैं कि आत्मा होती है। पाली परंपरा के अनुसार और संस्कृत के अनुसार बौद्ध धर्म की दो परंपराएं हैं। इन दोनों की भाषा के अनुसार दोनों अलग-अलग हैं। विषय सभी के एक ही समान है। सभी में त्रिपिटक को मानने वाली परंपरा है। सूत्र की बात की जाए तो ये भी भगवान बुद्ध को मानते हैं। विनय के अनुसार देखा जाए तो थोड़ा कम या ज्यादा या थोड़ा अलग हो सकते हैं। इसी प्रकार से थेरवादी परंपरा से देखा जाए तो भिक्षुओं को शील की बात की जाए तो उसमें थोड़े जो हमारे संस्कृत परंपरा से कम होते हैं, लेकिन इनमें मूल रूप से देखा जाए तो लगभग समान होते हैं। वहीं अगर समाधि की स्थिति की बात की जाए तो उसकी व्याख्या के बारे में बात की जाए तो दोनों परंपरा से दोनों की स्थिति सामान्य होती है और चार शील प्रमुखता समान ही है। तो मार्ग का अभ्यास करने के तरीके उनमें थोड़ा सा परिवर्तन होता है, यानी चारों की विधि अलग-अलग होती है, लेकिन चारों की समानता देखने को मिलती है। तो हमारी जो क्लेश, बुराइयां, अज्ञानता हैं वो हमें नष्ट करने वाले मार्गों का अभ्यास करने की जरूरत है। जो संस्कृत परंपरा में बौद्ध चित्त या छह प्रकार की पारमिताएं आती हैं, जैसा कि हृदय सूत्र में कहा गया कि रूप शून्य है या शून्य ही रूप है, जैसे कि पाली परंपरा में इसका विस्तार नहीं है, उसको मानते होंगे लेकिन उतने प्रकार से नहीं समझ में आया होगा कि किस प्रकार से शून्य है। उसमें शून्यता का जहां तक विस्तार है वो पाली परंपरा में देखने को नहीं मिलता। तो चीनी अनुवाद जो कि प्रज्ञा सूत्र का अनुवाद आसाम में भी है, लेकिन उसमें जो शब्द आता है वो रूप ही शून्य है। जो भी शब्द आता है वो उसमें देखने को नहीं मिलता। अगर संस्कृत में देखा जाए तो रूप भी शून्य ही रूप या रूप ही शून्य है, ये संस्कृत में देखने को मिलता है, क्योंकि इससे ये पता लगता है कि हमारा स्कंद भी शून्य है। जो हमारा दो प्रकार का निरात है वो भी शून्य है। इस प्रकार से समझने की कोशिश करनी चाहिए। मैं कहता हूं कि जो चीनी अनुवाद में भी या कहीं की अर्थ आता है उसका होना जरूरी है, उससे ज्यादा स्पष्ट हो जाता है। जो बोलते हैं तिब्बती में उसका होना भी जरूरी है। तो दोनों भी धर्म निर्यात से दोनों उसमें संगत हो जाते हैं। तो प्रज्ञा पारण्य हैदर संगत में कहा गया रूप शून्य है। तो इस प्रकार की जो व्याख्या है उसमें जितने भी हमारे स्कंद हैं, तो मार्ग की बात की जाए, फल की बात की जाए, तो बताया गया कि इसमें सारी व्याख्याएं हैं। ये सारी चीजें नाम के रूप में या शब्द के रूप में कही जाती हैं, लेकिन उनके स्वभाव के रूप में देखा जाए तो वो सभी स्वभाव से शून्य है। इस प्रकार से देखना चाहिए। उदाहरण के रूप में जैसे कि मैं शून्य हूं, अर्थात शून्य ही मैं हूं, इस प्रकार से ज्यादा अच्छे से समझ आएगा कि रूप ही शून्य है। यानी ऐसे करने से हम अपने आप को जोड़कर देख पाएंगे। ऐसे में अच्छी तरह से समझा जा सकता है। मूल माध्यमिका कर्णिका में यह है कि जो नागार्जुन द्वारा रक्षित है उसमें शून्यता के बारे में बहुत विस्तार से कहा गया है कि किस प्रकार से शून्यता को समझ सकते हैं। हालांकि सूत्रों में भी इसकी व्याख्या है, लेकिन सूत्रों को आसानी से नहीं समझा जा सकता। लेकिन नागार्जुन की कणिका में विस्तार से समझाया गया। मान लो कोई चीज स्वभाव से सिद्ध हुई तो वो निर्भर होकर उत्पन्न होगी कि दो धर्मों से निर्भर होकर उत्पन्न होगी। अगर कोई चीज स्वभाव की सिद्धि से उत्पन्न नहीं है तो इसका मतलब वो शून्य होगा, शून्यता का रूप उसमें होगा। जो भी चीज स्वभाव से उत्पन्न होंगे उनके कर्म फल के सिद्धांतों के द्वारा ही उत्पन्न होगा। मैं बार बार कहता हूं कि शून्यता को समझने के लिए जैसा प्रज्ञापारमिता के सूत्र में कहा गया कि रूप ही शून्य है, शून्य ही रूप है, इसके तौर पर देखें तो उसे ज्यादा अच्छे से समझा जा सकता है, ज्यादा अच्छे से देखा जा सकता है। नागार्जुन ने ग्रंथों में बहुत स्पष्ट रूप से व्याख्या की है, खासकर मूल माध्यमिक कणिका है, उसमें ज्यादा प्रमुखता से व्याख्या की गई कि शून्यता का विस्तार क्या है, उसका अर्थ क्या है। जिसके अतिरिक्त भी सूत्रों में देखने को मिलता है कि इस भाषा ज्यादा कठिन होने के कारण स्पष्ट रूप से समझ नहीं सकते। नागार्जुन ने उससे हटकर उसकी व्याख्या की है, जिसके कारण उदाहरण के रूप में उसका मंत्र उच्चारण भी कर सकते हैं। हमें समझना चाहिए कि इससे फायदा क्या है, इससे लाभ क्या है।
क्योंकि हम सभी जानते हैं कि हमारा जो चित्त है इसी के अधीन है। चित्त जो अपने क्लेश घृणा के अधीन है, तो इन घृणा से मुक्त होने के लिए प्रयास करने चाहिए। जो अज्ञानता रूपी हमें गुलाम बनाए हुए है, उससे मुक्त होने के लिए शून्यता का दर्शन है या ज्ञान को जानकर क्लेशों और अज्ञानता को नष्ट कर सकते हैं। विनाश की सोच रखते हुए क्लेश और घृणा को नष्ट नहीं किया जा सकता, ये एकदम स्पष्ट है। क्लेश को नष्ट करने के लिए शून्यता रूपी ज्ञान की महत्वपूर्णता है। अगर हमारे अंदर शून्यता रूपी ज्ञान प्रकट हो जाए तो हम मार्ग पर चलते जाएंगे। एक बार हमारे पांच मार्ग या चार प्रकार के जो बताए गए उन्हें किस प्रकार से प्राप्त किया जा सके या किस प्रकार पार लगाया जा सके, तो ध्यान लगाने से हम पर्वतों को भी पार कर जाएंगे, उससे हमारा क्लेश कट जाएगा। स्वाहा के शब्द का निरंतर अभ्यास से हम क्लेशों से दूर हो सकते हैं। बुद्ध चित्त का अभ्यास करने के लिए हमारे सामने चार प्रकार के मार्ग हैं, उनका अभ्यास करना चाहिए। बुद्ध चित्त का अभ्यास करने के बाद हम बुद्धत्व को प्राप्त कर सकते हैं, हम बुद्ध बन सकते हैं। तो हृदय सूत्र के मार्गों के क्रम को बताया गया है, तो मार्गों में जो क्रम है वो चार प्रकार के क्रम है। वो कैसे हैं? प्रज्ञा पारमिता स्पष्ट रूप से समझाई गई है। हम लोगों को शुरुआत में जो चार मार्ग हैं उन्हें जानना चाहिए। हम लोग अभी शुरुआती अवस्था में हैं। हम लोगों की अभी जो स्थिति है, अभी घरों में या मार्गों में अभी प्रवेश भी नहीं किए हैं, तो चारों मार्गों की अवस्था को जानने की कोशिश करनी चाहिए। अपनी जो आठवीं या नवी भूमि कहा जाता है, इसमें हमारी जो आवरण होगा उसको नष्ट करना चाहिए। उसे नष्ट किया जाता है। इससे पूर्व ध्यान के द्वारा आदि जो मार्ग हैं उनमें क्लेशों को नष्ट किया जा सकता है, हर सुख को प्राप्त किया जा सकता है। जितना अपने सारे क्लेशों को नष्ट करने के बाद बुद्ध को प्राप्त किया जा सकता है, लोग ऐसे परंपरा को मानते हैं। जो दो प्रकार के आवरण हैं उसे नष्ट कर लिया हो तो बौद्ध को प्राप्त कर लेता है। हमें जानना चाहिए कि मार्ग का अभ्यास करने से हमारे क्लेश कट जाते हैं और हमें बुद्धत्व प्राप्त करने का मौका मिल जाता है। ये एक रास्ता, एक प्रकार का साधन है, तो हमें इस रास्ते पर चलकर अपने क्लेशों को, बुराइयों को, अज्ञानता को नष्ट करना है, तो इसका अभ्यास करना चाहिए। बिना मार्ग पर चलने से, बिना चारों मार्गों का अभ्यास किए बुद्धत्व को प्राप्त नहीं किया जा सकता है। जैसे जैसे हम प्रयास करते जाएंगे वैसे हम भूमियों को भी प्राप्त करते जाएंगे। भूमियों को प्राप्त करने के बाद हम बुद्धत्व को भी प्राप्त कर लेंगे। जैसे कहा गया कि गते गते पार गते पार सम्मते दुति, इसका अर्थ है कि बुद्धत्व को प्राप्त करना एक प्रकार का मार्ग है, रास्ता है। जो पहले गति का अर्थ है वो बौद्ध चित्त को पहचानना है। उसके बाद बौद्ध चित्त को बोलने से लाभ क्या है, उससे क्या हो सकता है। बौद्ध चित्त हम तभी उत्पन्न कर सकते हैं जब हम स्वार्थ को त्याग दें, जब हम मैं की भावना को त्याग दें। मैं की भावना को काटने के लिए बौद्ध चित्त का लाभ करना चाहिए, अभ्यास करना चाहिए। दूसरों का हित कैसे हो सकता है?
दूसरों को लाभ कैसे मिल सकता है, ये जानना चाहिए। बौद्ध चित्त का अभ्यास करने से हमारे अंदर जो क्लेश आदि हैं, जिसके कारण हम क्रोध, मोह, ग्रहणा आदि तरह के पर्दा है, उसे नष्ट करने के लिए क्लेश आदि की वासना होती है। इन सभी को नष्ट करना चाहिए। भगवान बुद्ध ने ग्रंथों में कहा है कि इतना क्लेश ठीक नहीं होता है, इसलिए छुटकारा पाने के बारे में सोचना चाहिए। तो मैं कहता हूं कि पहले शून्यता के सिद्धांत को समझिए और फिर उसका अभ्यास कीजिए। बिना इसका अभ्यास और समझे आप सुख के पथ को प्राप्त नहीं कर सकते। जब हम अभ्यास करते जाएंगे तो हमारे अंदर जो दुख हैं और जो आवरण होते हैं वो सभी आसानी से नष्ट हो सकते हैं, लेकिन ये तभी संभव है जब ठीक तरह से अभ्यास करें। अभ्यास एक प्रकार से जितना ज्यादा हम गंभीर अभ्यास करेंगे उतनी जल्दी हमारे अंदर बौद्ध चित्त उत्पन्न होगा। जो भी शुद्ध और बुद्ध की बात है वो बिना अभ्यास के नहीं हो सकता। बौद्धाचार्य या अन्य ग्रंथों में शून्यता के ज्ञान को बड़ी अच्छी तरह से समझाया गया है, या नागार्जुन के जो ग्रंथ हैं उसमें शून्यता के दर्शन को किस प्रकार से विश्लेषण उनका किया गया तो उसको भी समझना चाहिए। शून्यता का सिद्धांत यही है कि अज्ञानता को नष्ट कर सकता है। अगर हमें अज्ञानता को नष्ट करना है तो बौद्ध चित्त को उत्पन्न करना पड़ेगा। एक प्रकार से बौद्ध चित्त के द्वारा प्रवेश करने का अभ्यास करना चाहिए। बौद्ध चित्त के द्वार में प्रवेश करने का अभ्यास करना चाहिए। रत्नावली के पाठ का विषय भी बौद्ध चित्त और शून्यता ही है। मनुष्य को बौद्ध चित्त या शून्यता को समझने की कोशिश करनी चाहिए। मनुष्य के अलावा बौद्ध चित्त और शून्यता को कोई नहीं समझ सकता, फिर चाहे जानवर हो या फिर कोई और बेजुबान चीज। यानी सिर्फ मनुष्य में ही ऐसी प्रतिभा है जो बौद्ध चित्त को समझती है। नागबुद्ध ने भी कहा कि सिर्फ नाम लेने से हमें बौद्ध चित्त या शून्यता का ज्ञान प्राप्त नहीं हो सकता, फिर बुद्ध के ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो सकती, जिसका यानी कि बौद्ध चित्त एवं शून्यता को प्राप्त कर लेने का एक उपाय ध्यान करना है। रत्नावली में सबसे पहले यही बताया गया कि मनुष्य के शरीर को कैसे प्राप्त किया जाए और मनुष्य के शरीर को प्राप्त करने के बाद बौद्ध चित्त और शून्यता को कैसे प्राप्त किया जाए। दो विषय हैं जिसमें रत्नावली को बांटा गया, क्योंकि जो शून्यता है वो बौद्ध चित्त को उत्पन्न करने में मदद करती है। बिना शून्यता के हम शुद्ध रूप से बौद्ध के ज्ञान को प्राप्त नहीं कर सकते। इसलिए महत्वपूर्ण है कि शून्यता का उत्पादन करना चाहिए। बुद्ध की जो दस भूमियां हैं उसमें पाली परंपरा के अनुसार अगर देखा जाए तो बुद्ध बुद्धत्व प्राप्त करने से पहले एक सामान्य व्यक्ति थे, हम लोगों के जैसे ही सामान्य इंसान थे। उन्होंने समाधि के द्वारा और ध्यान के द्वारा अपने बुद्धत्व को प्राप्त किया।
उन्होंने समाधि में बैठक गत गत पार गते पार संगते का श्लोक पढ़कर बुद्धत्व को प्राप्त किया, जो कई प्रकार के मार्ग होते हैं, जैसे क्लेश के मार्गों को नष्ट किया गया। उसके बाद कुशीनगर में जाकर महाप्रमाण को प्राप्त किया। बुद्ध के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने एक ही जीवन में दस पारमिताओं को पार करते हुए बौद्धिस्ट को प्राप्त किया। संस्कृत परंपरा के अनुसार भगवान बुद्ध के बारे में चार कार्यों के रूप में बात की गई थी। ये बात सर्वविदित है कि भगवान बुद्ध ने धर्म चक्र और सत्य का उपदेश किया। ये सारी चीजें जो भगवान बुद्ध के कर्मों के द्वारा देखने को मिलती हैं वो थी। भगवान बुद्ध ने दूसरों के हितों के लिए बोझ उठाने का संकल्प लिया था कि कैसे दूसरों का वो हित करेंगे। बिना मेहनत के स्वतः प्रकार के काय को प्राप्त हो जाते हैं। भगवान ने एक ही जन्म में सभी लीलाएं दिखा दी हैं। उन्होंने अपने चार कार्यों में विभिन्न प्रकार की लीलाएं दिखाई। उनको कभी किसी प्रकार के तंत्र की आवश्यकता नहीं हुई है। तो बुद्ध ने कार्यों को प्राप्त करने के चार तरीके बताए थे।
शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं।